हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो कि मैं आपको पर्यावरण अध्ययन यानी EVS के शॉर्ट नोट्स करवा रहा था। अगर आपने वीडियो देखी होंगी तो आपको पता होगा जिसमें मैंने आपकी सत्रह क्लासेस ले ली थी EVS शॉर्ट नोट्स की और उससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी किए थे जो कि आपको हेल्प करेंगे CTET 2021 क्रैक करने में। तो उसी सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आज हम उसके आगे वाले टॉपिक के बारे में बात करेंगे। तो नोटबुक उठा लीजिएगा और डाल लीजिए चैप्टर नंबर 18 और चैप्टर का नाम क्या डालना है, चैप्टर का नाम डालना है भूकंप या अर्थक्वेक। तो पहला आज का पॉइंट है हमारा भूकंप। तो हम बात करेंगे भूकंप के बारे में। तो पहला पॉइंट लिखा हुआ है भूकंप आने पर हमें क्या करना चाहिए, इसके बारे में पहला पॉइंट लिखा हुआ है कि भूकंप आने पर हमें खुले में जाना चाहिए। जब भूकंप आए तो हमें घर से बाहर निकलकर खुले स्थान पर चले जाना चाहिए। फर्श पर लेट जाना चाहिए। दूसरा पॉइंट क्या लिखा हुआ है, फर्श पर गिर जाना चाहो। दूसरा पॉइंट क्या लिखा हुआ है, फर्श पर गिर जाओ यानी फर्श पर लेट जाना चाहिए। तीसरा पॉइंट क्या लिखा हुआ है, किसी ठोस चीज़ के नीचे छिप जाना चाहिए व उसे पकड़ कर रखना चाहिए। किसी ठोस चीज़ के नीचे छुप जाओ और उसके जो पावा हो, जो उसमें कुछ पकड़ने वाला हो, उसको पकड़ कर बैठ जाओ। क्यों? क्योंकि अगर उसको पकड़ के नहीं बैठोगे तो भूकंप की वजह से वो खसक भी सकता है इधर उधर। और अगर अगर आप उसको पकड़ लोगे तो अगर वो टेबल खसकेगी तो साथ साथ में आप भी खसकोगे या फिर वो टेबल नहीं खसकेगी। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं। भूकंप आने पे सबसे पहला पॉइंट क्या है, आप लोगों को खुले स्थान में पहुँच जाना है अगर आप लोग वहाँ पे जा सकते हो तो। तीसरा दूसरा पॉइंट क्या है कि फर्श पर लेट जाओ। तीसरा पॉइंट क्या दिया हुआ है, तीसरा पॉइंट दिया हुआ है किसी ठोस चीज़ के नीचे छिप जाना चाहिए व उसे पकड़ कर रखना चाहिए। तो ये तीन पॉइंट्स आपकी NCERT की बुक में दिए हुए थे, जहाँ से हम लोगों ने इसको लिया है, जहाँ से हम लोगों ने इसको नोट किया है। याद रखिएगा ये पॉइंट्स को। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा भूकंप के बारे में ही और पॉइंट्स दिए हुए हैं। लिखा हुआ है गुजरात में भूकंप रोधी भवन में गोबर प्लस मिट्टी यानी गोबर जमा मिट्टी युक्त ईंटें लगाई जाती हैं। यानी जो गुजरात में घर बनते हैं उसमें क्या होता है, उसमें गोबर और मिट्टी की जो मिश्रित ईंटें बनती हैं उनका उपयोग किया जाता है। क्यों किया जाता है? क्योंकि जो गोबर होता है वो काफ़ी हद तक कंपन को रोक लेता है।
जिसकी ईंटें जो होती हैं, गोबर की ईंटें जो होती हैं वो थोड़ी लचीले टाइप की बनती हैं, इसीलिए गोबर की ईंटों का इस्तेमाल किया जाता है। गोबर प्लस मिट्टी की ईंटों का इस्तेमाल कहाँ पे किया जाता है? गुजरात में किया जाता है, याद रखना। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आपका बन सकता है कि गोबर प्लस मिट्टी की ईंटों का प्रयोग कहाँ पे किया जाता है? गुजरात में किया जाता है। चलिए आगे देखते हैं। लिखा हुआ है 26 जनवरी 2001 को भुज भुज भूकंप के बाद प्लास्टिक के तंबू लगाए गए थे। भुज में एक भूकंप आया था 26 जनवरी 2001 में, जो जिसमें काफ़ी लोगों की जान चली गई थी, जो बहुत खतरनाक भूकंप आया था, जिसमें क्या होता, जिसमें प्लास्टिक के तंबू लगाए गए थे। चलिए बताइए इन तंबुओं को, जो तंबू होते हैं इनको क्या कहा जाता है? इन तंबुओं को जो इमरजेंसी में लगाए जाते हैं इनको क्या कहा जाता है? जो आपातकालीन स्थिति में लगाए जाते हैं इन तंबुओं को अन्य किस नाम से जानते हैं? इनको सरकार ने नाम दिया था रैन बसेरा। क्या कहा था? रैन बसेरा। इमरजेंसी की सिचुएशन में जिसमें लोग रह सकें उनको क्या बोलते हैं? उसको रैन बसेरा सरकार ने नाम दिया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिखा हुआ है भूकंप, भूकंप जो है सिस्मोग्राफ से, सिस्मोग्राफ नामक उपकरण से मापा जाता है। भूकंप जो होता है वो सिस्मोग्राफ नामक एक उपकरण होता है, उससे मापा जाता है। जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं, ये आपका क्या है, ये आपका सिस्मोग्राफ है जो आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा है इमेज में। नेक्स्ट पॉइंट लिखा हुआ है भूकंप की तीव्रता रिएक्टर स्केल पर मापी जाती है। भूकंप की जो तीव्रता होती है यानी मैग्नीट्यूड जो होता है, मैग्नीट्यूड ऑफ अर्थक्वेक, उसकी जो तीव्रता होती है वो किससे मापी जाती है? रिक्टर स्केल द्वारा मापी जाती है। जैसा कि आप इमेज में यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ये आपका क्या है, ये आपका रिक्टर स्केल है, जो आप लोगों को बिल्कुल अलग होता है। रिक्टर स्केल देखने में बिल्कुल अलग लगता है और जो सिस्मोग्राफ होता है वो देखने में बिल्कुल अलग लगता है। दोनों अलग-अलग यंत्र हैं, याद रखना। भूकंप की तीव्रता किससे मापी जाती है? किससे मापी जाती है? रिक्टर स्केल से। और भूकंप किससे मापा जाता है? सिस्मोग्राफ से। अगर आपसे पूछा जाए कि भूकंप किससे मापा जाता है तो क्या बोलोगे? सिस्मोग्राफ। और भूकंप की तीव्रता किससे मापी जाती है? तो रिक्टर स्केल से। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट भूकंप के बारे में ही दिया हुआ है। लिखा हुआ है भुज के घरों में लोग आईने के टुकड़ों से सजाते हैं, यानी भुज के घरों में, भुज के घरों को लोग आईने के टुकड़ों से सजाते हैं तथा दीवारों पर चित्रकारी करके उन्हें सजाते हैं। क्या होता है?
भुज के जो घर होते हैं, जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे, जो भुज में घर घर बने होते हैं, उसमें आईने के टूटे हुए टुकड़े जो होते हैं उनको दीवारों पर लगाया जाता है, जिसमें अनेक प्रकार की डिजाइन बनाई जाती है। ठीक है, जैसा कि आप यहाँ पे इमेज में देख पा रहे होंगे। और भुज कहाँ है ये? भुज आप लोगों का ये गुजरात में है। तो अगर आपसे पूछ दिया जाए कि किस जगह के लोग आईने के टूटे हुए टुकड़ों से दीवारों को सजाते हैं या दीवारों पर चित्रकारी करते हैं, तो क्या बोलोगे? भुज यानी गुजरात के लोग टूटे हुए आईनों के टुकड़ों से दीवारों पर चित्रकारी करते हैं। याद रखना इम्पोर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट लिखा हुआ है डॉक्टर जाकिर हुसैन। इनके बारे में एक ये एक कविता टाइप की थी, एक कहानी टाइप की है जो NCERT की बुक में ली हुई है, जिसका मेन पर्पज़ क्या है कि हवा से हवा के बारे में बताया गया है। इस कहानी में हवा के बारे में बताया गया है। ठीक है, तो क्या लिखा हुआ है? लिखा हुआ है डॉक्टर जाकिर हुसैन ने अपनी कहानी उसी से ठंडा उसी से गर्म, जो उनकी कहानी है, किसकी? डॉक्टर जाकिर हुसैन की जो कहानी है उसी से ठंडा उसी से गर्म में काल्पनिक पात्र बलसियाते का नाम लिया है। अभी कौन है बलसियाते? जो होता है एक छोटा बौना आदमी होता है, जैसा कि आप इमेज में यहाँ पे देख पा रहे होंगे, छोटा एक बौना आदमी होता है जो जंगल में रहता है। ठीक है, एक दिन क्या होता है, एक दिन ये लकड़हारा जंगल में लकड़ी लेने जाता है। वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे इसको ठंड लगने लगती है। तो लकड़हारा कुछ लकड़ियों को रख के उसमें आग लगाता है और आग लगाने के बाद में जब आग सही से नहीं लगती है, उससे मुंह से फूंक फूंक के मुंह से हवा दे के वहाँ पे आग जला देता है। तो ये जो जो बलसियाते होता है ये आता है उसके पास, बोलता है, जो बौना होता है ये आता है उसके पास, बोलता है कि आपने क्या किया जो आग लग गई। तो बोलता है कि मैंने मुंह से फूंका और यहाँ पे जो है आग जलने लगी, मुझने हवा मुंह से हवा दी और यहाँ पे आग जल गई। ठीक है, फिर ये चला जाता है, फिर पेड़ के पीछे छिप जाता है। फिर थोड़ी देर की देर के बाद में क्या होता है, जो ये लकड़हारा होता है ये लकड़ी काटता है। लकड़ी काटते काटते इसके हाथ जो है गर्म हो जाते हैं। तो ये क्या करता है, कुल्हाड़ी को एक साइड में रख कर अपने हाथों को मुंह से फूंकने लगता है। तो फिर ये बलसियाते आता है, जो ये होता है जो नाटा होता है बौना, ये फिर आता है, फिर पूछता है कि आप क्या कर रहे हो आप? तो ये बोलता है कि मेरे हाथ गर्म हो गए हैं तो मैं अपने हाथों को ठंडक दे रहा हूँ मुँह से फूंक के। तो ये सोच ये वहाँ से भाग जाता है। ये सोचता है कि अभी तो इसने मुँह से फूंक के आग लगाई थी, अब ये मुँह से फूंक के हाथों को ठंडा कैसे कर रहा है। तो यहाँ पे बताया गया है कि आप मुँह से फूंक कर हाथों को ठंडा कर सकते हैं और मुँह से फूंक कर किसी चीज़ में आग भी लगा सकते हैं। यहाँ पे ऐसा दिखाया गया है। अभी इसके बारे में और बात करेंगे अगली वाली स्लाइड पे। चलिए चलते हैं।
आगे लिखा हुआ है, कक्षा में हवा ठंडी या गर्म की अवधारणा को समझाने में मुंह से निकली हवा बाहर के तापमान के मुकाबले ठंडी या गर्म हो सकती है। यानी कक्षा में आप लोगों को समझाना है कि मुंह से निकली हवा जो है वो बाहर के तापमान पे डिपेंड करती है। अगर बाहर का टेम्परेचर गर्म होता है तो धीमे धीमे हमारे के अंदर अंदर का जो है हवा भी गर्म निकलने लगती है, जिससे क्या होता है वो बाहर के टेम्परेचर के मुकाबले ठंडी या गर्म हो सकती है। यहाँ पे जैसा कि आप यहाँ लिखा है, लिखा हुआ है कि बाहर के तापमान के मुकाबले ठंडी या गर्म हो सकती है ना। आगे बढ़ते हैं, लिखा हुआ है गर्म हवा हल्की होने से ऊपर उठती है। जो गर्म हवा होती है वो कैसी होती है, वो हल्की होती है, जिसके कारण वह ऊपर उठती है, हमेशा आगे बढ़ती रहती है, ऊपर की ओर उठती रहती है। ठंडी हवा जो होती है वो ठंडी होने के कारण भारी होती है, जिसकी वजह से वो नीचे आती रहती है। आप लोगों ने देखा होगा कभी-कभी जो धुआं ऊपर उठता है ऊपर से फिर वो बीच-बीच में रह जाता है, ऐसे मतलब कि ऊपर तक नहीं जा पाता है, क्योंकि ऊपर से ठंडी हवा उसको नीचे की ओर दबाव डालने लगती है, इसीलिए वो कहीं-कहीं पे आप लोगों ने देखा होगा कि धुआं रुका हुआ ऐसा है, लाइन जैसी बन गई, धुएं की लाइन जैसी बन जाती है कहीं-कहीं पर। वो कब बनती है, जब ऊपर से ठंडी हवा उसके ऊपर प्रेशर डालती है तब ऐसा बनता है। और क्या बताया गया है, और इसी चैप्टर में बताया गया है कि आप बच्चों को क्या क्या करके दिखा सकते हो। मुँह से एक चश्मा लो और चश्मे पे फूंक के मुँह से अपने चश्मे पे फूंको, जिससे क्या होगा, जिससे आप लोग दिखा सकते हो कि वाष्प कैसे बनती है। चेहरे से जब आप मुँह से चश्मे पे फूंकेंगे तो चश्मे के ऊपर कुछ बिंदी बिंदी सी बन जाएंगी, वाष्प की पॉइंट पॉइंट से बन जाएंगे। तो आप बच्चों को दिखा सकते हो कि ये क्या है, ये हवा की वजह से हुआ है, जो बाहर का तापमान है उसकी वजह से ऐसा हो रहा है। और क्या कर सकते हो आप, क्लास में बर्फ़ का टुकड़ा ले जाओ और उसको टेबल पर रख दो, जिसे वो पिघल कर धीमे धीमे क्या बन जाएगा, जिसे वो पिघल कर पानी बन जाएगा। और क्या कर सकते हो, पहले तो आपका यह हो गया कि आप चश्मे पे फूंक के बच्चों को बता सकते हो कि वाष्प कैसे बनती है, कैसे बनती है। आप एक चश्मा लोगे, उसको सामने रखोगे, उस पर आप फूंकोगे तो चश्मे के ऊपर हल्की हल्की वाष्प जैसी बन जाएगी। तो दो तीन चीज़ें ऐसी हैं जो आप लोग बच्चों को करके क्लास में दिखा सकते हो। पहली कि आप फूंक के चश्मे के ऊपर वाष्प दिखा सकते हो, दूसरा बर्फ़ से पानी कैसे बनता है वो आप बच्चों को दिखा सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है श्वसन। अब हम बात करेंगे श्वसन के बारे में। लिखा हुआ है मनुष्य प्रति मिनट सोलह से अठारह बार सांस लेता है। मनुष्य जो होता है नॉर्मल सिचुएशन में, जो नॉर्मल सिचुएशन होती है उसमें सोलह से अठारह बार सांस लेता है। याद रखना यहाँ पे नॉर्मल सिचुएशन की बात की जा रही है, ठीक है। यहाँ पे जो है साधारण स्थिति की बात की जा रही है, नॉर्मल सिचुएशन की बात की जा रही है। फिर लिखा हुआ है व्यायाम के दौरान श्वसन दर बीस गुना बढ़ जाती है। यानी जब हम व्यायाम करते हैं तो व्यायाम के दौरान श्वसन जो है बीस गुना तेज़ी से होता है, जैसा कि आप इमेज में यहाँ पे देख सकते हो। जब आप सीधे बैठोगे, जब आप कोई काम ना करो, नहीं करोगे तो आपकी श्वसन दर कितनी होगी? एक मिनट में सोलह से अठारह बार। जब आप व्यायाम करोगे तो आपकी श्वसन दर उससे बीस गुना लगभग बढ़ जाती है। ओके, आगे लिखा हुआ है डॉक्टर स्टेथोस्कोप द्वारा हृदय की धड़कन सुनते हैं। किसे सुनते हैं? स्टेथोस्कोप द्वारा हृदय की धड़कन सुनते हैं। ये कैसा होता है, जैसा आप इमेज में देख पा रहे होंगे, आप लोगों ने इसको देखा भी होगा। तो अगर आपसे पूछा जाए कि डॉक्टर लोग जो होते हैं वो हृदय की धड़कन किसे सुनते हैं, तो क्या बताओगे? स्टेथोस्कोप द्वारा हृदय की धड़कन सुनते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे पॉइंट फोर में हम लोग गांधी जी व अंबेडकर के बारे में कुछ बात करेंगे। तो क्या लिखा हुआ है? लिखा हुआ है गांधी जी ने महाराष्ट्र के वर्धा में महादेव के साथ मिलकर संडास की सफाई का अभियान चलाया था। गांधी जी जो थे उन्होंने कहाँ पे? महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र के वर्धा में, महाराष्ट्र का जो वर्धा है वहाँ पे महादेव के साथ में मिलकर, महादेव भाई जो थे उनके साथ में मिलकर संडास की सफाई की थी। क्यों? क्योंकि तब उस समय पे लोगों के अंदर मानसिकता थी कि संडास जो होता है वो नीची जाति के लोग ही साफ़ कर सकते हैं, कोई अन्य उसको साफ़ नहीं कर सकता है। इसीलिए उन्होंने कहा था कि हमें सारे काम आने चाहिए, कोई काम छोटा या बड़ा नहीं होता है। इसीलिए इन्होंने इसके साथ में महादेव के साथ मिलकर संडास की सफाई की थी। नेक्स्ट पॉइंट है अंबेडकर के बारे में ध्यान रखना। लिखा हुआ है महाराष्ट्र के गोरेगांव में भीमराव अंबेडकर छुट्टियां मनाने आए थे। कहाँ पे? महाराष्ट्र के गोरेगांव में भीमराव अंबेडकर छुट्टियां मनाने आए थे। ये आपके NCERT में लिखा हुआ है तो इम्पोर्टेंट है, याद रखिएगा। लिखा हुआ है भारत का संविधान इन्हीं की अगुवाई में तैयार हुआ। जो भारत का संविधान है वो इन्हीं की अगुवाई में तैयार हुआ, जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब हम बात करेंगे कुछ फर्टिलाइज़र यानी खाद के बारे में। तो चलिए देखते हैं। लिखा हुआ है, ज्वार बाजरे की जगह जो ज्वार होता था पहले ना, ज्वार और बाजरा जो होता था उसकी जगह अब गेहूँ कपास की खेती ने ले ली है। यानी जो ज्वार और बाजरा होता था उसकी जगह अब किसने ले ली है? उसकी जगह अब गेहूँ और कपास ने ले ली है। किसकी किसकी? ज्वार और बाजरे की जगह अब गेहूँ और कपास ने ले ली है। याद रखना, यहाँ से क्वेश्चन बन चुका है कि ज्वार बाजरे की जगह इस समय किसने ले ली है। जो पहले पहले क्या होता था, पुराने ज़माने में ज्वार और बाजरे की ज़्यादा खेती होती थी, लेकिन अब क्या होता है, अब गेहूँ की ज़्यादा खेती होती है। ठीक है, तो अगर आपसे पूछा जाए कि ज्वार और बाजरे की जगह अब किसने ले ली है, तो वहाँ पे क्या टिक करोगे, गेहूँ और कपास ने। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट में लिखा हुआ है, महँगी खाद का प्रयोग करने से फसल पर जल्दी कीट लगते हैं। लोगों की क्या मानसिकता होती है कि जब महँगी खाद का प्रयोग करेंगे तो फसल अच्छी होगी, लेकिन क्या होता है कि फसल अच्छी होने के साथ साथ में उसमें कीट बहुत सारे लग जाते हैं, जिससे फसल भी बर्बाद हो जाती है। पहले क्या होता था, पहले जो नेचुरल खाद होती थी ना, जो हम लोगों को गोबर वगैरह से प्राप्त होती थी, उससे उससे कृषि की जाती थी, उससे फसल तैयार की जाती थी, जिसमें इतनी जल्दी कीट वगैरह नहीं लगते थे। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम करेंगे आज की क्लास से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस, जिनके आप लोगों को आंसर नीचे बताने हैं। पहला क्वेश्चन आप लोगों को स्क्रीन पे दिख रहा है, चलिए इसको पढ़ के उसका आंसर जल्दी से बता दीजिए। लिखा हुआ है, पुराने समय में ज्वार बाजरे की फसल प्रमुखता से उगाई जाती थी। यानी पुराने ज़माने में जो ज्वार और बाजरा था उसकी फसल बहुत अधिक मात्रा में उगाई जाती थी, लेकिन आजकल इसकी जगह किसी अलग फसल ने ले ली है। वह फसल कौन सी है, अभी हम लोगों ने बात की है। चलिए one two three four answer दीजिए, लिखिए कि इसका आंसर कौन सा सही हो जाएगा वन टू थ्री फोर में से। चलिए जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या सही हो जाएगा। अभी हम लोगों ने बात की कि ज्वार और बाजरे की जगह अब गेहूं और कपास ने ले ली है, यानी आंसर नंबर थ्री इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, भूकंप किस उपकरण द्वारा मापा जाता है? यहाँ पे भूकंप की बात की गई है, ना कि भूकंप की तीव्रता की। तो इसका आंसर क्या सही हो जाएगा, चलिए बताइए।
ऑप्शन वन है बैरोमीटर, ऑप्शन टू है सिस्मोग्राफ, ऑप्शन थ्री है रिएक्टर पैमाना, ऑप्शन फोर है ऑटोमीटर। चलिए बताइए कौन सा सही हो जाएगा? वन टू थ्री फोर में से क्या सही हो जाएगा? तो अगर भूकंप की बात की जाए कि भूकंप किस उपकरण द्वारा मापा जाता है तो क्या हो जाता है? सिस्मोग्राफ। अगर भूकंप की तीव्रता की बात की जाएगी तो क्या हो जाएगा? रिक्टर पैमाने पर। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर सही क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर टू, सिस्मोग्राफ द्वारा भूकंप मापा जाता है। ओके, अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर थ्री कि निम्नलिखित में से कौन सी परिघटना कक्षा में प्रदर्शित नहीं की जा सकती? यानी नीचे जो ऑप्शन दिए हुए हैं उनमें से कौन सी ऐसी घटना है जिसे आप कक्षा में क्लास में करके नहीं दिखा सकते हो? ऑप्शन वन है बर्फ़ का निर्माण, ऑप्शन टू है वाष्प बिंदु निर्माण, ऑप्शन थ्री है कोहरे का निर्माण, ऑप्शन थ्री है बर्फ़ से तरल का निर्माण, तरल यानी आइस टू वाटर में फॉर्मेशन, आइस का वाटर में फॉर्मेशन। तो चलिए बताइए इनमें से कौन सा आंसर सही हो जाएगा? जो आप क्लास में करके नहीं दिखा सकते हो वही इसका आंसर सही होगा। वन टू थ्री फोर, चलिए इसका आंसर दीजिए। आपके सामने चार विकल्प हैं, इनको चूज करके इनका आंसर दीजिए। तो अभी हम लोगों ने बात की कि हम लोग क्या कर सकते हैं, बर्फ़ से जल का निर्माण करके दिखा सकते हैं, चश्मे में फूंक के कोहरे का निर्माण करके दिखा सकते हैं और चश्मे पर ही फूंक कर वाष्प बिंदु का निर्माण कर सकते हैं। जब हम लोग चश्मे में फूंकते हैं तो वाष्प बिंदु भी बन जाती है और कोहरा भी उसी से बन सकता है। और क्लास में बर्फ़ बर्फ़ को ले जाकर रख देंगे तो बर्फ़ से क्या हो जाएगा, बर्फ़ से जल भी बन जाएगा। लेकिन हम लोग बर्फ़ का निर्माण कैसे होता है यह बच्चों को नहीं दिखा सकते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर सही हो जाएगा आंसर नंबर वन इसका सही हो जाएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। लिखा हुआ है भूकंप की तीव्रता किस उपकरण से मापी जाती है। यहाँ पे तीव्रता की बात हो रही है तो इसका आंसर क्या सही हो जाएगा, चलिए बताइए। आंसर वन है बैरोमीटर, आंसर टू है सिस्मोग्राफ, आंसर थ्री है रिएक्टर पैमाने पर, आंसर फोर है ओडोमीटर पर। चलिए बताइए वन टू थ्री फोर में से इसका आंसर क्या सही हो जाएगा।
बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इसका आंसर सही हो जाएगा आंसर नंबर थ्री, रिएक्टर पैमाने पर। जहाँ पे तीव्रता की बात की जाएगी, याद रखना वहाँ पे रिएक्टर पैमाना सही हो जाएगा। और जहाँ पे केवल भूकंप की माप की बात की जाएगी, यानी भूकंप किस उपकरण द्वारा मापते हैं, तो किससे हो जाएगा? सिस्मोग्राफ। ठीक है, इसका आंसर नंबर थ्री सही हो जाएगा। तो ये थे आज की क्लास से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस। आई होप आप लोगों को क्वेश्चंस अच्छे लगे होंगे और क्लास भी अच्छी लगी होगी। अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के पास में इसको शेयर कर दीजिए। अगर आप लोगों ने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe कर लीजिए, क्योंकि हम लोग ऐसे ही वीडियोज लाते रहते हैं जो आप लोगों को हेल्प करेंगे आने आगे आने वाले सभी एग्जाम में। ऐसे ही NCERT के हम लोग नोट्स करवाते रहेंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।